BPSC TRE 2 में कट ऑफ को लेकर के बहुत ज़्यादा आप लोग के कमेंट के माध्यम से प्रश्न आ रहे हैं कि कट ऑफ कितना जाएगा। देखिए, इस बार कट ऑफ जो है वो पिछले की तुलना में बहुत ज़्यादा हाई जाने वाला है। इसके बहुत सारे प्रमुख कारण हैं। पिछली बार भी आप लोगों ने देखा होगा बीपीएससी टीआरई 1 में लगातार सोशल मीडिया साइट्स पर ये चल रहे थे कि 50-55 जो ला दिया उसका सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन जब कट ऑफ आया तो आपने देखा होगा कि मेल कैंडिडेट अनरिजर्व के लिए जो कट ऑफ गया था, ओपन सीट जिसे बोलते हैं, सड़सठ नंबर और संतावन नंबर फीमेल के लिए गया था। यहाँ पर इस बार प्राइमरी की बात तो छोड़िए, उस, उसमें ओपन जो सीट है वो लगभग एक हज़ार अट्ठासी थी, बाकी जो टोटल सीट है नौ हज़ार चार सौ समथिंग, वहाँ पर जो मैक्सिमम सीट है वो तो आपका रिजर्व वाली सीट है जो कि बिहार के कैंडिडेट ही फाइट कर सकते हैं। बाकी एक हज़ार अट्ठासी सीट का जो कट ऑफ रहेगा वो बहुत ज़्यादा हाई जाएगा पिछली बार की तुलना में, क्योंकि उसके लिए भी लगभग एक लाख से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने आवेदन किया हुआ है। साथ ही साथ आपको ये भी समझना होगा कि जो नियोजित शिक्षक होते हैं उनको भी मौका दिया गया है अपर प्राइमरी की टीचर रिक्रूटमेंट में शामिल होने के लिए। अब यहाँ पर देख लीजिए जो नियोजित शिक्षक हैं और ख़ास करके जो बीएड कैंडिडेट हैं, ये मामला जब माननीय सुप्रीम कोर्ट से 11 अगस्त को निस्तारित होता है, उसके बाद से पटना हाईकोर्ट में केस ओपन हो जाता है और पटना हाईकोर्ट के द्वारा डिसीजन अभी हाल ही में दिया गया, उन सभी पर खतरा है। तो जाहिर सी बात है कोई भी कैंडिडेट होगा वो साइकोलॉजिकली अपने स्टैंड को पूरी तरीके से मजबूत करना चाहेगा, चाहे वह नई भर्ती में शामिल होकर के ही क्यों ना चयन ले। तो जो अपर प्राइमरी का कट ऑफ है इस पर भारी इंपैक्ट देखने को मिलेगा। इसका कट ऑफ बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, क्योंकि आपको लग रहा होगा कि बत्तीस हज़ार सीटें हैं, लेकिन जब आप सब्जेक्ट वाइज इसको अलग-अलग डिफ्रेंशिएट करेंगे तो सीटों का वितरण जो है वो कम हो जाता है। उसके बाद अगर आप पिछली बार टीजीटी एसएसटी का कट ऑफ देखेंगे तो लगभग बहत्तर के आसपास चला गया था। एसएसटी के लिए कट ऑफ सबसे ज़्यादा जाने की संभावना रहेगी। ऐसा नहीं है कि अन्य सब्जेक्ट के कम रहेंगे, लेकिन एसएसटी का भी सबसे ज़्यादा होने की संभावना रहेगी। साथ ही साथ यहाँ पर आपको ये भी जानना है कि जो नियोजित शिक्षक हैं, जो ऑलरेडी टीचर हैं, उनको अतिरिक्त भारांक दिया जा रहा है। पिछली बार देखिए आप लोग नियोजित शिक्षकों का आंकड़ा देखे होंगे, लगभग शिक्षा विभाग का ऑफिशियल डेटा तो नहीं जारी किया गया था, लेकिन मीडिया में ये खबरें चल रही थी कि लगभग अट्ठाईस हज़ार नियोजित शिक्षक हैं। नियोजित शिक्षक के इतनी भारी संख्या में क्वालिफाई करने का रीज़न ये था कि उनको अतिरिक्त भारांक दिया गया था। जैसे आप उत्तर प्रदेश के मामले में देखेंगे तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने जो शिक्षा मित्र हैं उनको प्रत्येक वर्ष के अनुभव के आधार पर ढाई अंक का अतिरिक्त भारांक देने के लिए राज्य सरकार को निर्देशित किया था। इसी के तर्ज पर अगर आप नियमावली भी देखेंगे जो शिक्षक भर्ती की है, उसमें भी उनको अतिरिक्त भारांक की बात की गई है। और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश में प्रत्येक वर्ष ढाई अंक और अधिकतम पच्चीस अंक भारांक देने की बात हुई थी और शिक्षा मित्रों को यहाँ दिया भी गया था और जो शिक्षा मित्र केवल क्वालिफाई कर रहे थे उसका चयन हो जा रहा था। तो यहाँ पर जो नियोजित शिक्षक हैं बिहार में, उनका बहुत सारे कैंडिडेट ये र्यूमर फैला रहे थे कि केवल क्वालिफाई करने से इनका हो गया, इनके मेरिट पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा। वो चीज़ें इस वजह से हो रही थी क्योंकि वहाँ पर अतिरिक्त भारांक दिया गया था। अब यहाँ पर भी अतिरिक्त भारांक की बात चल रही है और लगातार मांग ये उठ रही है कि जो पिछली बार भारांक दिया गया था उसको बढ़ा करके 25 कर दिया जाए। इसके संबंध में न्यूज़ में एक आर्टिकल प्रकाशित हुई है जिसे देखना और जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। स्क्रीन पर आप आर्टिकल की कॉपी देख पा रहे होंगे, नियोजित शिक्षकों को 25 अंक का ग्रेस देने की मांग। यहाँ पर देख सकते हैं बीपीएससी शिक्षक नियुक्ति के दूसरे चरण में शामिल होने वाले नियोजित शिक्षकों को ग्रेस अंक का लाभ देने की मांग की गई है। सारण शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र के पूर्व प्रत्याशी ने बीपीएससी सचिव सह परीक्षा नियंत्रक को पत्र लिखकर कहा है कि पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अंतर्गत संविदा के आधार पर जो नियोजित शिक्षक को ग्रेस का अंक का लाभ दिया जा रहा है, बिल्कुल वैसे ही नियोजित शिक्षक जो दूसरे चरण की परीक्षा में शामिल हुए हैं उन्हें भी निश्चित और आवश्यक उनके कार्यकाल को देखते हुए कम से कम 25 अंकों का ग्रेस अंक मिलना चाहिए। बिहार सरकार ने गत बहाली में इन शिक्षकों को 10 अंक का ग्रेस अंक दिया था। यानी कि इस आर्टिकल पर अगर हम लोग विश्वास करें तो बीपीएससी टीआरई 1 में जो नियोजित शिक्षक हैं उनको 10 अंक का ग्रेस, इसी को आप एक तरीके से भारांक कह सकते हैं, अतिरिक्त वेटेज कह सकते हैं उनके अनुभव के आधार पर। तो पिछली बार अगर इस बात में सच्चाई है तो 10 अंक का अगर वेटेज दिया गया है और इस बार मांग की गई है 25 अंक, मान लीजिए 10 ही अंक सही, तो 10 अंक ग्रेस पाने के वजह से जो नियोजित शिक्षक कट ऑफ से 10 नंबर भी होंगे वो आपके इक्वल आ जाएंगे। तो यही कारण था पिछली बार भी कि 28,000 इतनी भारी संख्या में नियोजित शिक्षक क्वालिफाई किए थे। अब पिछली बार तो नियोजित शिक्षक प्राइमरी में बहुत सारे कैंडिडेट नहीं चयन किए, उसमें बीएड कैंडिडेट भी होंगे क्योंकि उस समय पटना हाईकोर्ट का डिसीजन नहीं आया था। लेकिन इस बार नियोजित शिक्षक जो भी सफल होंगे, चाहे वो प्राइमरी में, अपर प्राइमरी में, टीजीटी में, पीजीटी में, वो चाहे बिहार के किसी भी जिले में कितना भी दूर क्यों ना भेजा जाए, वो जरूर ज्वाइन करना चाहेंगे। क्योंकि छठे चरण के जो नियोजित शिक्षक हैं, जाहिर सी बात है माननीय पटना हाईकोर्ट के डिसीजन के बाद से उनका भविष्य अधर में लटक चुका है और वो भले ही अपना एक्सपीरियंस कितना भी हो गया हो या फिर जो भी चीज़ें हों, वो फ्रेश कैंडिडेट के तौर पर निश्चित तौर पर अपने भविष्य को सुरक्षित करने के लिए ज़रूर ज्वाइन करेंगे। और यही कारण है कि अपर प्राइमरी में इसके इस बार बहुत ज़्यादा कट ऑफ जाने की संभावना रहेगी, क्योंकि बत्तीस हज़ार आप ओवरऑल देख रहे हैं, अगर सब्जेक्ट वाइज उसको कैटेगराइज करेंगे तो सीटें कम हो जाएंगी और उसके बाद कैटेगरी का लाभ देते हुए तो अदर स्टेट के कैंडिडेट के लिए उस हिसाब से सीटें कम बचेंगी, क्योंकि 40% पर ही अदर स्टेट के कैंडिडेट फाइट कर सकते हैं। बाकी बाकी के सिक्सटी परसेंट वाली सीटों पर केवल बिहार के कैंडिडेट ही एक तरीके से फाइट कर पाएंगे। तो इस वजह से अपर प्राइमरी की जो कट ऑफ है वो बहुत ज़्यादा जाए। देखिए, आप लोग के लगातार कमेंट आते हैं कि पिछली बार जिस प्रकार से एनालिसिस किया था उस प्रकार से एनालिसिस करके वीडियो बनाने के लिए, देखिए वो चीज़ें प्रैक्टिकली संभव नहीं है, क्योंकि इतना जितना आंकड़ा चाहिए होगा उतने आंकड़े नहीं हैं इस बार के हिसाब से।
क्योंकि प्राइमरी में सब चीज़, सब, सभी चीज़ों के आंकड़े थे और उसके आधार पर एनालिसिस करना पॉसिबल था। लेकिन यहाँ पर जब आयोग के द्वारा बताया गया मीडिया में कि इतने अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, तो सब्जेक्ट वाइज चीज़ें डिफ्रेंशिएट करके नहीं बताई गई, सब्जेक्ट वाइज भी नहीं आया और उसके बाद से कैटेगरी में भी उस चीज़ों को कैटेगराइज करना होगा, बहुत डिफिकल्ट हो, डिफिकल्ट हो जाएगा। क्योंकि प्राइमरी की जब बात की जाती है तो वहाँ पर सब्जेक्ट वाइज रिक्रूटमेंट होती नहीं है, तो उस वजह से वहाँ पर एनालिसिस करना थोड़ा आसान है। लेकिन जब आप जैसे जैसे ऊपर जाएंगे अपर प्राइमरी में, टीजीटी में, पीजीटी में, तो सब्जेक्ट वाइज होने लगती है, जिसकी वजह से डेटा को और ज़्यादा कैटेगराइज करके अंदर तक डीपली एनालिसिस कर पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो जाता है। चीज़ों को और ज़्यादा डिफ्रेंशिएट कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। लेकिन मोटा मोटी मान करके चलिए कि टीजीटी पिछली बार जो एसएसटी का आप देखेंगे तो लगभग बहत्तर के आसपास गया था। अपर प्राइमरी का इससे कम तो नहीं जाएगा, इससे ऊपर ही जाएगा, इससे कम नहीं जाएगा। और जिस प्रकार से माननीय पटना हाईकोर्ट ने जो डिसीजन दिया है, तो छठे चरण के जो भी बीएड कैंडिडेट हैं वो हर हाल में इसमें चयनित होने की कोशिश करेंगे और उनको अतिरिक्त भारांक भी दिया जा रहा है, तो जाहिर सी बात है उनकी संभावना बढ़ जाएगी चयनित होने के लिए। उम्मीद करता हूँ आपके डाउट क्लियर हुए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।